हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी फूडी दोस्त Renu Singhal, cooking with Renu and Shachi में आपका स्वागत है। चावल की idli, सूजी की idli, idli आपने बहुत तरह की खाई होगी, पर चलिए कुछ चेंज करते हैं, थोड़ा नया टेस्ट लाते हैं। तो आज हम लाए हैं आपके लिए bread ki idli. तो bread ki idli कैसे बनेगी और किस तरह से इसे हम सर्व करेंगे, तो चलिए इस वीडियो में देखते हैं। अगर आप भी बनाना चाहते हैं bread ki idli तो प्लीज़ पूरा वीडियो देखिएगा। तो इसके लिए देखते हैं क्या चाहिए। यहाँ हमने एक मिक्सर जार लिया है, छः स्लाइस हमने यहाँ bread के लिए हैं। इनको तोड़ के मिक्सर जार में डाल लेंगे और इसको हम फिर थोड़ी सी दही या बटर मिल्क डालकर चर्न करेंगे। मैं यहाँ बटर मिल्क यूज़ कर रही हूँ, लगभग एक कटोरी मैंने यहाँ डाला है। अगर बटर मिल्क नहीं है तो आप इसमें छः से सात चम्मच दही और थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। अब इसको अच्छे से चर्न करेंगे। ये देखिए अच्छी तरह से एक स्मूथ पेस्ट बन गया है इसका। अब इसको एक बाउल में निकालेंगे। ये देखिए यहाँ मैंने पेस्ट ये बाउल में निकाल लिया है और आपको मैं दिखा भी रही हूँ कितना स्मूथ पेस्ट बना है। ऐसा पेस्ट तैयार करना है हमें। हमने एक प्याज और एक शिमला मिर्च को बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है, जिसको हमें इसमें मिक्स करना है। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, थोड़ी सी डालेंगे काली मिर्च और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये सब अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम एक छोटी कटोरी सूजी ऐड करेंगे। सूजी बाइंडिंग के लिए डालनी पड़ेगी हमें, बाकी टेस्ट इसमें bread ki idli bread का ज़्यादा आएगा। तो इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इतना ही गाढ़ा होना चाहिए। अगर आपका पेस्ट ज़्यादा गाढ़ा हो रहा है तो आप उसमें दो या तीन चम्मच पानी मिला सकते हैं, इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं चाहिए हमें। अब इसको हम ढककर रखेंगे आधे घंटे के लिए। अब इसमें मैं इनो डाल रही हूँ वन एंड हाफ, मतलब डेढ़ पाउच इनो का डाल रही हूँ। अब इसको मिक्स कर लेंगे। अगर इस टाइम पे आपका बैटर ज़्यादा थिक हो रहा है तो आप उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करिए, दो या तीन चम्मच। प्लेट्स को मैंने ग्रीस कर लिया है। अब idli के मोल्ड में हम इस बैटर को भर लेंगे। इस बैटर से कुल मिला के मेरी बाईस idli, ट्वेंटी टू idli तैयार हुई हैं। अब इसको स्टीम करेंगे दस मिनट के लिए। ये देखिए स्टीम हो गई हैं और अब इसको हम चेक करेंगे कि पूरी तरह से पकी है कि नहीं पकी है।
ये देखिए, नाइफ़ बिल्कुल क्लीन निकला है। तो चलिए इनको थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग बनाते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं मैंने निकाल लिया है, कितनी स्पंजी बनी है, कितनी बढ़िया जाली आई है इनमें। अगर ये ऐसे ही खाना चाहें तो भी बहुत अच्छी लगती हैं, बट मैं थोड़ा और चेंज कर रही हूँ इसमें। एक पैन में थोड़ा ऑयल गरम किया है, एक चम्मच इसमें मैंने काली सरसों ऐड की है। सरसों जैसे ही क्रैकल हो जाएगी, चटक जाएगी, तब हम इसमें अपनी इडलियाँ शैलो फ्राई करेंगे। वन बाय वन करके सारी idli हम पैन में लगा देंगे, जितनी भी एक बार में आ जाएंगी। ये देखिए, अब इनको अच्छे से हमें एक साइड से हल्का सा सेक लेना है। फिर हम इन्हें एक एक करके टर्न कर देंगे, पलट देंगे। ऐसे ही इनको हमें अलटते पलटते थोड़ा सा सेक लेना है। सेकने के बाद इनका टेस्ट और भी डबल हो जाता है। ये देखिए, सारी हमने टर्न कर दी हैं और थोड़ा सा और इधर से भी सेक लेते हैं। एक बार फिर इनको हम फ्लिप करेंगे। ये देखिए, दोबारा से पलट दी हैं। देखने में कितना सुंदर कलर आ गया है। सो bread ki idli बिल्कुल बनकर तैयार हैं। तो आप लोग भी अपने घर में बनाएं, खाएं, एंजॉय करें और कमेंट बॉक्स में आके हमें ज़रूर बताएं कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर दोस्तों रेसिपी पसंद आए तो दिल खोल के शेयर करें। आज के वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगी, तब तक के लिए सायोनारा।